Hello friends, welcome to my channel taste of Gujarat. आज हम बनाएंगे शाही पनीर बिल्कुल होटल और restaurant style से, जिसको आप गर्मा गर्म बना के रोटी, नान, परोठे के साथ सर्व कर सकते हो। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो रेसिपी को लाइक कर देना। सबसे पहले हम ग्रेवी बनाएंगे restaurant style से। एक पैन के अंदर तीन चम्मच तेल डाला है और गैस की फ्लेम को मीडियम रखिए। उसके अंदर एक चम्मच जीरा डालेंगे। इसके अंदर हम खड़े मसाला का यूज़ करेंगे, जिससे ग्रेवी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। दो दालचीनी ली है, उसको मैंने हाथ से तोड़ के डाला है। दो सूखी लाल मिर्च। अब हम उसके अंदर तीन हरी इलायची डालेंगे। आपके पास जो बड़ी वाली इलायची आती है वो भी आप डाल सकते हो। आठ से दस लौंग और मरी डालेंगे। आठ से दस काजू। काजू डालने से हमारी जो ग्रेवी बनेगी बहुत ही टेस्टी बनेगी, जैसे रेस्टोरेंट में बनाई जाती है वैसे ही बनेगी। काजू को सौते कर लेंगे। रेस्टोरेंट में काजू के साथ मगजतरी वाटरमेलन सीड्स जो कहते हैं उसका भी यूज़ किया जाता है, जिससे बहुत ही टेस्टी ग्रेवी बनती है। अब उसके अंदर हम दो हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, उसको काट के डालेंगे। सात से आठ लहसुन की कलियाँ। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो लहसुन को स्किप कर सकते हो। बिना प्याज और लहसुन के भी ये सब्जी आप बना सकते हो। अच्छे से सबको सौते कर लेंगे। सब कुछ सौते हो गया है। अब इसके अंदर हम एक बड़ी साइज़ की प्याज लिए, उसकी पतली स्लाइस कर लिए, उसको डालेंगे। अगर आप प्याज नहीं खाते तो प्याज को स्किप कर सकते हो। डायरेक्ट आप टमाटर डाल के टमाटर को पका के ग्रेवी बना सकते हो। प्याज को अच्छे से सौते कर लेंगे। उसका कलर चेंज हो जाए तब तक हमें उसको सौते करना है। अब हम उसमें दो बड़ी साइज़ के टमाटर लिए, उसको डालेंगे। एक प्याज के सामने दो टमाटर लेना है। ये माप से आप ग्रेवी बनाओगे तो परफेक्ट आपकी ग्रेवी बनेगी। थोड़ा सा ऊपर नमक डालेंगे टमाटर को पकाने के लिए, जिससे जल्दी टमाटर पक जाएंगे, सॉफ्ट हो जाएंगे। मिक्स कर लेंगे। टमाटर बहुत ही अच्छे सॉफ्ट हो गए हैं। गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और ये जो मिश्रण है उसको हम ठंडा करेंगे और उसकी मिक्सर में ग्रेवी बना लेंगे। अब हम सब्जी बनाने के लिए एक पैन लेंगे, उसके अंदर दो चम्मच ऑयल और एक चम्मच बटर डालेंगे और 200 ग्राम जितना पनीर लिया है, जिसको मैंने टुकड़ों में काट लिया है, उसको हम डालेंगे। पनीर को हमें सेलो फ्राई करना है, जिससे उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आए।
पनीर बहुत ही सॉफ्ट होता है तो पनीर को ध्यान से सेलो फ्राई करना है। सब जगह से हमें उसको फ्राई कर लेना है ऑयल और बटर में। अगर आपको कच्चा पनीर डालना है तो आप डायरेक्ट कच्चा पनीर भी डाल सकते हो, लेकिन सेलो फ्राई वाला पनीर बहुत ही अच्छा लगता है टेस्ट में। पनीर फ्राई हो गया है। अभी हम उसके अंदर जो हमने ग्रेवी बना के रखी थी मिक्सर में उसको डालेंगे, डायरेक्ट पनीर के अंदर ही डालेंगे, जिससे हमारा पनीर जो है बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। अगर आप फ्राई किया हुआ पनीर बाहर निकालोगे तो वो चवड़ हो जाएगा, इसलिए आप डायरेक्ट इस तरीके से ग्रेवी डाल के बना सकते हो। अभी हम उसको ढक के ग्रेवी को तीन से चार मिनट तक पका देंगे। तीन से चार मिनट हो गई है, चेक करेंगे। आप देख सकते हो ऑयल रिलीज़ हो गया है। हमने टमाटर और प्याज को पका के ग्रेवी बनाई है, इसलिए ग्रेवी को ज़्यादा पकाना नहीं है। अभी हम उसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। नमक टेस्ट करके डालना, क्योंकि इसके अंदर हमने टमाटर सॉफ्ट करने के लिए भी नमक डाला था ग्रेवी में, तो ध्यान से ही डालना है। आधी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक आधी चम्मच गरम मसाला, एक आधी चम्मच हल्दी पाउडर। सारे मसालों को मिक्स करेंगे। बहुत ही कम मसाले में बहुत ही टेस्टी ये सब्ज़ी बनेगी। इसके अंदर जो खड़े मसाला का फ्लेवर है ना, वो बहुत ही अच्छा लगता है, इसलिए हमने जो सूखे मसाले यूज़ किए, जिससे हमारी ग्रेवी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। अभी हम इसके अंदर एक ग्लास पानी डालेंगे, जिससे ग्रेवी की जो कंसिस्टेंसी है बहुत ही अच्छी हो जाए, पतली हो जाए थोड़ी, क्योंकि हमने इसमें काजू यूज़ किया है तो ग्रेवी की जो थिकनेस है वो ज़्यादा है। आप देख सकते हो जैसे रेस्टोरेंट में बनाई जाती है ग्रेवी, वैसे ही हमारी ग्रेवी बनी है। दो मिनट तक उसको हम पका देंगे। दो मिनट हो गई है, ग्रेवी अच्छे से पक गई है और पनीर भी बहुत ही सॉफ्ट हो गया है। सारे मसाले अच्छे से पक गए और घर में अच्छे से सुगंध भी आएगी अगर आपने इस तरीके से शाही पनीर बनाया तो, और सबको पसंद आएगा आपका पनीर। अब हम इसके अंदर तीन चम्मच फ्रेश मलाई डालेंगे। घर की जो दूध की मलाई आती है वही अभी मैंने यूज़ की है। अगर आपके पास अमूल की जो फ्रेश क्रीम आती है वो भी आप यूज़ कर सकते हो। क्रीम डालने से हमारी जो ग्रेवी बनेगी बहुत ही क्रीमी और स्वादिष्ट बनेगी। रेस्टोरेंट में फ्रेश मलाई या क्रीम यूज़ की जाती है, तो आप भी मलाई या क्रीम जो भी आपके पास अवेलेबल हो उसको यूज़ कर सकते हो। आप देख सकते हो ग्रेवी बहुत ही अच्छी क्रीमी बन गई है। अगर आपको थोड़ी पतली ग्रेवी करनी है तो आप कर सकते हो। उसको ढक के दो मिनट पकाएंगे।
दो मिनट हो गई है, चेक करेंगे। बहुत ही अच्छी हमारी shahi paneer ki sabji रेडी हो गई है। गैस की फ्लेम को एकदम मीडियम रखेंगे। अब उसके अंदर हम एक चम्मच बटर डालेंगे। सब्जी रेडी होने के बाद ही बटर डालना है। बटर का बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। थोड़ी कसूरी मेथी ली है जिसको हाथ में मसल के डालेंगे। शाही पनीर में कसूरी मेथी का बहुत ही अच्छा स्वाद आता है, फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। बारीक कटा हुआ धनिया डालेंगे। देखने से ही खाने का मन करे उतनी टेस्टी हमारी shahi paneer ki sabji रेडी है। अच्छे से सब कुछ मिक्स कर लेंगे और गर्मा गर्म शाही पनीर को सर्व कर लेंगे। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी वो प्लीज़ मुझे कमेंट करके भी बताना। बहुत ही टेस्टी और क्रीमी restaurant style shahi paneer तैयार है, जिसको आप गर्मा गर्म रोटी नान परोठे के साथ एंजॉय कर सकते हो। ऊपर से बारीक कटा हुआ धनिया डालेंगे, ऊपर से थोड़ी फ्रेश मलाई डालेंगे, जैसे रेस्टोरेंट में सर्व किया जाता है वैसे। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो रेसिपी को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलेंगे नए रेसिपी के साथ। Bye bye, thank you.